नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। दोस्तों, ज्येष्ठ मास की पूर्णिमा लेकर आएगी सौगात। इन चार राशि वालों के बदलेंगे दिन रात, चमकेगा भाग्य, पलटेगी किस्मत, मां लक्ष्मी इन पर लौटाएगी बेशुमार दौलत। जी हाँ दोस्तों, नसीब का पलटना अभी तक आपने केवल मुहावरों में सुना होगा, लेकिन अब समय आ चुका है इसकी अनुभूति लेने का। ज्येष्ठ पूर्णिमा आ रही है, अनेक शुभयोग बन रहे हैं और भोग विलासिता दिलाने वाले, भौतिक सुख दिलाने वाले एक ऐसे ग्रह ने राशि परिवर्तन किया है कि इन चार राशि वालों की किस्मत जबरदस्त तरीके से चमकने वाली है। यह क्यों होगा, कैसे होगा, जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। हो सकता है आपकी राशि भीड़ में हो तो सबसे पहले कमेंट बॉक्स में लिखें जय मां लक्ष्मी। पहले बताते हैं क्या खास बात है इस दिन विशेष की। दोस्तों, हिंदू कैलेंडर के अनुसार ज्येष्ठ मास साल का तीसरा महीना होता है। इसे ज्येष्ठ मतलब बड़ा अर्थात विद्वान के रूप में बताया गया है। ऐसे ज्येष्ठ मास की पूर्णिमा भी विशेष तौर पर मनाई जाती है। इसे बेहद खास माना जाता है। ये दिन इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि माना जाता है कि जो विवाहित महिलाएं पवित्र गंगा में इस दिन डुबकी लगाती हैं, उन्हें सभी आशीर्वाद मिलते हैं, उनकी हर मनोकामना पूर्ण होती है। इस दिन की पूजा से शारीरिक स्वास्थ्य और मानसिक शांति का वरदान मिलता है। इस पूर्णिमा का धार्मिक दृष्टि से खास महत्व बताया गया है। ज्येष्ठ पूर्णिमा 4 जून को है और इस दिन धार्मिक कार्य, अनुष्ठान, व्रत करने का और दान पुण्य करने का विशेष महत्व होता है। कुछ जगहों पर वट सावित्री व्रत भी ज्येष्ठ पूर्णिमा को रखा जाता है। महिलाएं पति की दीर्घायु के लिए व्रत करती हैं और बरगद के पेड़ की पूजा करके प्रार्थना करती हैं। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान करने और दान करने से मनुष्यों को शुभ फलों की प्राप्ति होती है। ये दिन भगवान विष्णु और शिव जी को समर्पित दिन है। उनके साथ ही इस दिन माता लक्ष्मी की पूजा करने से अपार धन की प्राप्ति होने की धार्मिक मान्यता भी बताई गई है। ज्येष्ठ पूर्णिमा पर स्नान, ध्यान, दान आदि करने का विशेष महत्व है। इस दिन चंद्रमा के निमित्त चीजें दान करने का भी विशेष महत्व बताया गया है। ज्येष्ठ पूर्णिमा पर चांदी, फल, फूल, चावल, शक्कर, जरूरतमंदों को खाना, दही, मोती आदि चीजें दान करने से काफी लाभ मिलता है। अगर आप मानसिक कष्टों से मुक्ति पाना चाहते हैं तो पूर्णिमा का व्रत अवश्य करें। पूर्णिमा व्रत करने से पारिवारिक कलह और अशांति दूर हो जाती है।
जिन व्यक्तियों की कुंडली में चंद्र ग्रह पीड़ित है, दूषित है और इस वजह से जीवन में बहुत समस्याएं आ रही है, उन्हें इस पूर्णिमा का व्रत अवश्य करना चाहिए। इस दिन की महत्ता बढ़ाने इस दिन आ रहे हैं अत्यंत शुभकारक योग, सिद्धियोग और सर्वार्थ सिद्धि योग, हर प्रकार की सिद्धि दिलाने वाले योग। ऐसे योग में मां लक्ष्मी की किसी पर कृपा हो जाए तो वो करोड़पति बनना तय है। इस पर चार चांद लगाने वाला है एक बेहद खास योग, धन योग यानी धन दिलाने वाला योग, भौतिक सुख और भोग विलासिता दिलाने वाले। शुक्र ग्रह के कर्क राशि में गोचर से धन योग बनने जा रहा है। इस कारण कुल 4 राशि वाले जातक धन, सुख, समृद्धि पाने वाले हैं। उन पर बेहद पैसा बरसेगा। इसके अलावा शुक्र ग्रह को रोमांस और वैवाहिक सुख का अधिपति माना जाता है और इस गोचर से कुछ राशियों के जीवन में प्यार और रोमांस की भी प्राप्ति होगी। इनमें से एक राशि अगर आपकी भी है तो खुशी से झूम उठने का समय है। जानते हैं उन खुशनसीब राशियों के बारे में, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके welcome ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, इस पर्व की पहली खुशनसीब राशि है मेष राशि। मेष राशि के चतुर्थ भाव में यानी सुख भाव में शुक्र गोचर कर रहे हैं। ऐसे में शुक्र का प्रभाव आपको बेहतरीन सफलता दिलाएगा। आर्थिक पक्ष मजबूत होगा। कहीं फंसा अटका धन भी वापस मिल जाएगा। जमीन जायदाद से जुड़े मामलों का निपटारा होगा। किसी न किसी माध्यम से बड़ा धन लाभ संभव है, जिससे आप अपने कामकाज को नई दिशा देंगे। व्यापार विस्तार संभव है। वाहन आदि का लाभ हो सकता है। नौकरी करने वाले जातकों को पदोन्नति या फिर नए अनुबंध की प्राप्ति के योग हैं। विवाहित इच्छुक जातकों को खुशखबर सुनने को मिल सकती है। आप इस वक्त अपने परिवार की सुख सुविधाओं का ख्याल रखेंगे, उनको और आराम देने की कोशिश करेंगे। अगर आप समय और अपनी ऊर्जा का प्रबंधन ठीक से करते हैं तो आप इच्छित सफलता प्राप्त करेंगे।
आपको अपने कार्यक्षेत्र में सहकर्मियों का पूरा सहयोग मिलेगा। मित्रों के सहयोग से आप अटके हुए कार्य पूरे करेंगे। अगर आप राजनीति में हैं तो आपको कोई बड़ी जिम्मेदारी या पद मिल सकता है। महिलाओं को इस समय शायद ऑफिस और घर के बीच संतुलन बनाने में कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। व्यापार से जुड़े जातकों को न केवल मनचाहा लाभ प्राप्त होगा बल्कि व्यवसाय को आगे ले जाने के अवसर भी प्राप्त होंगे। इस दौरान नौकरी पेशा जातकों के लिए आय के अतिरिक्त स्रोत बनेंगे। परीक्षा प्रतियोगिताओं की तैयारी में लगे लोगों को शुभ समाचार मिलेंगे। प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी। दाम्पत्य जीवन खुशियों से भरा रहेगा और परिवार के साथ खुशी से समय बिताने के मौके मिलेंगे। स्वास्थ्य सामान्य रहेगा। इस पर्व की दूसरी भाग्यशाली राशि है कन्या राशि। राशि के एकादश लाभ स्थान में गोचर करते हुए शुक्र का प्रभाव बहुत ही अच्छा रहेगा और प्रतियोगिता में बैठने वाले छात्रों के लिए तो ये अवसर किसी वरदान से कम नहीं। आपकी आर्थिक उन्नति के पूर्ण योग है। अगर आप अपने मित्र की सलाह मानकर कोई काम करेंगे तो आपको लाभ मिलेगा। आर्थिक चुनौतियों से लड़ने का मौका मिलेगा। आपको जो भी पैसे की दिक्कतें आ रही थी वो सारी दूर हो जाएंगी। इस दौरान कुछ योजनाओं में आपको बहुत बड़ी कामयाबी हासिल होगी। इन्हीं से बड़े लाभ के योग बनेंगे। खूब धन मिलेगा। शायद पैतृक संपत्ति से या परंपरागत चले आ रहे किसी कामकाज से भी आपको लाभ हो सकता है। भाई बहनों का पूरा सहयोग मिलेगा, लेकिन बड़ा फैसला लेते समय दिमाग के साथ साथ मन की भी सुननी होगी। घर परिवार या व्यापार से जुड़ा कोई भी फैसला भावनाओं में बहकर ना ले। किसी मित्र या प्रभावशाली व्यक्ति की मदद से आपको अपने करियर को आगे बढ़ाने का अवसर प्राप्त होगा। महिलाओं के लिए भी ये समय शुभकारक साबित होगा। प्रेम संबंधों में मधुरता आएगी। सौहार्द बढ़ेगा। दाम्पत्य जीवन सुखमय रहेगा। अगली खुशकिस्मत राशि है तुला राशि। राशि से दशम कर्म भाव में गोचर करते हुए शुक्र का प्रभाव कार्यक्षेत्र का विस्तार तो करेगा ही, लेकिन कोई भी बड़ा कार्य आरंभ करना हो तो उस दृष्टि से भी ग्रह फल अनुकूल रहेगा। संपत्ति संबंधी विवाद हल होंगे। जमीन जायदाद से लाभ मिलेगा। सरकारी नौकरी के लिए आवेदन करना हो तो भी ग्रह स्थितियां बिल्कुल अनुकूल रहेंगी। विदेश यात्रा के योग हैं, लेकिन अपने स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा ध्यान रखें। धन की चिंता छोड़ दें। आपके काम में उन्नति होना पक्का है। कोई शॉर्टकट ना अपनाएं। ईमानदारी का आपके हक का पैसा आपको मिलने वाला है।
इस दौरान पिता के साथ आपके संबंध बहुत ही मधुर होंगे। नए अवसर आपको मिलेंगे। पारिवारिक ही नहीं बल्कि पेशेवर समस्याओं का समाधान निकालने में आप बेहद सफल होंगे। संतान पक्ष से जुड़ी कोई उपलब्धि भी आपके सुख और सम्मान का कारण बनेगी। युवाओं का अधिकांश समय मौज मस्ती में बीतेगा। मतलब ये भी है कि छात्रों का ध्यान पढ़ाई से हट सकता है। अगली खुशनसीब राशि है मकर राशि। राशि से सप्तम दाम्पत्य भाव में गोचर करते हुए शुक्र आपको बेहतरीन सफलता दिलाएंगे। जो भी कार्य करेंगे उसमें सफलता मिलेगी। शासन सत्ता का पूर्ण सहयोग मिलेगा। व्यापार क्षेत्र में लाभ मिल सकता है और आकस्मिक लाभ के भी संकेत मिल रहे हैं। शुक्र जमकर धन वर्षा करने वाले हैं। कलाकार जातकों को बहुत लाभ मिलेगा। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। भौतिक सुखों में वृद्धि होगी। खुशियों भरे दिन आएंगे। वैवाहिक वार्ता भी सफल होगी। विद्यार्थियों के लिए स्थितियां और अनुकूल रहेंगी। तो दोस्तों, यह समय इन चार राशि वालों के जीवन में ढेर सारी खुशियां लेकर आ रहा है। इस ज्येष्ठ पूर्णिमा पर भगवान विष्णु और भगवान शिव सहित मां लक्ष्मी का ध्यान अवश्य करें। मिलने वाले लाभों में वृद्धि होगी। तो कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी लिखना बिल्कुल ना भूलें। उम्मीद करते हैं आपको जानकारी पसंद आई होगी। ऐसे ही धार्मिक जानकारी दिलाने वाले वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद।